rohit sharma virat kohli यानी कि रोको की जोड़ी। हमने अक्सर देखा है रोको जब चलता है तो सामने वाली ओपोनेंट कहती है कि मुझे माफ कर दीजिए, इनका तोड़ नहीं है हमारे पास, क्योंकि ये प्लेयर नहीं है, ये सुपरमैन है। इनका अलग ही अंदाज होता है खेलने का। किसी एक का खेलना बहुत जरूरी हो जाता है indian team के लिए। rohit sharma, virat kohli, ये ऐसे नाम है जहां पे आसपास उनकी पूरी टीम खेलती है, लेकिन कुछ टाइम से ऐसा हो नहीं रहा।
बात तो सही है।
पहला टेस्ट मैच हम गवा चुके हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ और सेकंड टेस्ट मैच की पहले इनिंग में rohit sharma का खाता नहीं खुलता है, virat kohli एक रन पे अपना विकेट गंवा देते हैं और किस अंदाज में क्लीन बोल्ड हो जाते हैं। पहले टीम सऊदी बोल्ड मार देते हैं rohit sharma को, और सऊदी का तो अलग ही है कुछ, rohit sharma को तो खेलने ही नहीं दे रहे भाई। मतलब पता नहीं क्या नुस्खा निकाल रखा है कि वो बस rohit sharma है सामने, उसको पता है कि कैसे आउट करेगा और हर बार करके जा रहा है। rohit sharma के ऊपर कहीं ना कहीं एक ग्रहण सऊदी नाम का लग चुका है और कैप्टन जब ऐसे फ्लॉप हो जाए तो पूरी टीम का एक कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लेवल हिलता ही है और वो दिख रहा है। पूरी टीम India की एक सौ तिरपन रन पे ढेर हो जाती है, वो भी टेस्ट मैच में, वो भी अपने होम ग्राउंड पे जहां पे स्पिन को मदद है। अब समझ रहे हो, India team स्पिन खेलने में हमेशा से नंबर वन रहा करती थी, पर मौजूदा हाल ऐसा है कि स्पिन खेल नहीं पा रही India team. वो भी मिचेल सेंटनर जैसा एक ऐसा स्पिनर नहीं कह सकते कि बहुत बहुत चमत्कार है उसके फिंगर में और कुछ ऐसा टर्न करा देता है, नहीं, पार्ट टाइमर है, ऑलराउंडर कह सकते हो कि हाँ, आ, स्पिन भी करा लेते हैं, बैटिंग भी कर लेते हैं, मिक्सअप है। जिनने आज तक कभी पांच विकेट नहीं लिया वो सात विकेट ले जाते हैं। तीन विकेट इससे पहले उनका हाईएस्ट था, इस मैच में सात विकेट लेके चमत्कार ही कर दिया। virat kohli को क्लीन बोल्ड कर देते हैं। virat kohli जैसे बल्लेबाज को, यार मतलब समझ रहे हो, जिन्हें नौ हजार से प्लस रन बना दिए हैं टेस्ट मैच में, शतकों का भरमार लगा दिया है। हम कंपेयर कर रहे हैं उन्हें सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ेंगे और इस तरीके से पूरा लाइन मिस हो जाती है। यार जो बोल्ड हुए थे वो अलग ही था, ऐसा लगा नहीं कि वो virat kohli है जो इस गेंद पे इस तरीके से आउट हो जाएगा, पर हो गया। और उसी का नतीजा है पूरी टीम बिखर गई। और रोको का चलना जरूरी है क्योंकि रोको ही अगली टीम को रोक पाती है। किसी एक का खड़ा रहना बहुत जरूरी है और मैच जीतना है तो दोनों का ही खेलना बहुत जरूरी होगा। और ये बहुत टाइम से फेलियर आ रहा है कहीं ना कहीं। पिछले मैच में भी फेल थे, सेकेंड इनिंग में कुछ बल्ला चला था, लेकिन जितना चलना चाहिए था उतना नहीं, क्योंकि हम rohit sharma virat kohli से एक्सपेक्ट बहुत ज्यादा करते हैं। पहला मैच हम गवा चुके हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ, सेकंड मैच भी लगभग हम ऐसे लीड की तरफ न्यूजीलैंड पहुंच चुकी है कि वहां से मुझे लगता है कि एक मेंटली प्रेशर India के पूरे बल्लेबाजों पे आएगा और वहां पे अगर कोई बचा सकता है इस मैच को तो है rohit sharma या virat kohli. इनमें से एक को बहुत बड़ी इनिंग खेलनी पड़ेगी, उनके आसपास पूरी टीम को खिलाना पड़ेगा, तभी शायद पॉसिबल है, क्योंकि एक सौ तिरपन रन पे आप ऑल आउट हो जाते हो। तीन सौ रनों का अभी तक लीड हो चुका है जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं। अब कितना बड़ा लीड होगा नहीं पता। अब उम्मीद यही रहेगी rohit sharma virat kohli किसी एक को खेलना होगा एक स्पेशल इनिंग। ये सिर्फ ना इस मैच के लिए, टीम India के लिए और उनके खुद के कॉन्फिडेंस के लिए बहुत जरूरी है कि एक शतक आना चाहिए दोनों में से किसी एक का, और इस मैच को जीतना है तो दोनों का शतक आना बहुत जरूरी है।
भरोसा रखिए, पुराने खिलाड़ी।
बाकी उम्मीद है rohit sharma, virat kohli ऐसे प्लेयर है जिनसे हम हमेशा उम्मीद लगाते हैं कि ये कमबैक करना जानते हैं, ये वापस आते हैं और जब आते हैं तो ये अलग ही अंदाज में दिखते हैं। हर किसी का, हर प्लेयर का एक टाइम फ्रेम आता है जब बहुत बुरा दौर चल रहा होता है, कुछ टाइम के लिए उनके बल्ले पे ऐसे ऐसे फुल टॉस गेंद पे भी आउट हो जाते हैं, कभी-कभी ऐसे विकेट लेने वाले गेंद को भी चौके छक्के पे पहुंचा देते हैं। तो बैड फेज है, उम्मीद करेंगे कि बहुत जल्दी स्ट्रांगली इस फेज से बाहर आएंगे virat kohli। हम सबको उम्मीद है, as a virat kohli fan अच्छा नहीं लगता यार मिचेल सेंटनर पे इस तरीके से बोल्ड हो जाना, एकदम दिल पे वार हुआ था। बाकी उम्मीद रहेगा कि ये वापसी आएंगे, सेकंड इनिंग में कुछ क्लास दिखाएंगे। बाकी आप लोग बताओ क्या लगता है, रोको रोक पाएगी न्यूजीलैंड को इस मैच से जीतने से? सेकंड इनिंग में क्या indianteam वापसी करेगी? ग्रेटेस्ट कमबैक आएगा indianteam का? मुझे उम्मीद है virat kohli पे, rohit sharma पे, indianteam पे। आपको जो भी है कमेंट में बताइएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।